Section two A of domestic violence act बताता है एग्रीव्ड पर्सन। एग्रीव्ड पर्सन का हिंदी मीनिंग होता है पीड़ित पार्टी। तो जो एग्रीव्ड पर्सन होता है वो कौन हो सकता है domestic violence के अंदर? domestic violence के अंदर सिर्फ एग्रीव्ड पर्सन एक फीमेल ही हो सकती है, रिस्पोंडेंट कोई भी हो सकता है, मेल या फीमेल, कोई पुरुष या कोई महिला, कोई भी रिस्पोंडेंट हो सकता है। लेकिन जो एग्रीव्ड पार्टी होती है वो सिर्फ एक फीमेल होती है, कोई मेल, कोई पुरुष एग्रीव्ड पर्सन नहीं होता। Only female. Domestic violence act में फीमेल को ही एग्रीव्ड पर्सन, पीड़ित पार्टी बोला जाता है, जो कि उस रिस्पोंडेंट के साथ किसी भी रिलेशनशिप में हो, भाई बहन हो, मा, मा, मदर फादर हो, सास बहू हो, कोई भी रिलेशन हो सकता है, उन दोनों का एक रिलेशन होना चाहिए, वो होता है। अब आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड एक दूसरे के साथ जब एक रिलेशनशिप में रहते हैं, लिविंग रिलेशनशिप में रहते हैं, तो क्या वो भी domestic violence का केस कर सकती है अपने बॉयफ्रेंड के साथ ऊपर, अपने प्रेमी के ऊपर? जानने के लिए मेरा पूरा वीडियो देखिए, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। domestic violence में जो एग्रीव्ड पर्सन होता है वो पर्सन वो होता है जिसका किसी के साथ कोई रिलेशन हो। रिलेशनशिप के अंदर आने वाले व्यक्ति को, दो व्यक्तियों को के बीच domestic violence act केस लग जाता है। तो गर्लफ्रेंड भी अपने बॉयफ्रेंड के ऊपर domestic violence act का केस लगा सकती है। वो बिल्कुल स्वतंत्र है। अगर उसके बॉयफ्रेंड उसके साथ कोई भी ऐसी क्रूअल्टी करता है तो फिर वो domestic violence का केस लगा सकती है। Section two B child definition को बताता है कि चाइल्ड कौन होता है। domestic violence act का सेक्शन टू बी चाइल्ड को बता रहा है, जो कि कहता है कि 18 साल से नीचे का हर बच्चा चाइल्ड में कंसीडर किया जाता है। Thank you. इतने में आपको क्या समझ में आया कि एक फीमेल ही पीड़ित पार्टी एक domestic violence में हो सकती है, मतलब कि जो gharelu hinsa होती है वो सिर्फ और सिर्फ एक फीमेल के साथ ही होती है। वो बहन हो सकती है, वाइफ हो सकती है, मदर हो सकती है, बेटी हो सकती है, वो फीमेल कोई भी हो सकती है। domestic violence ऑलवेज फीमेल के साथ किया जाता है, ना कि मेल के साथ। बट मैं पर्सनली जो मेरा मानना है वो ये है कि domestic violence एक मेल के साथ भी होता है, बट अभी इस पर कोई कानून नहीं है, अभी इसको सिर्फ यही कंसीडर किया जाता है क्योंकि जो मेल पावर होती है, एक फिजिक होती है उनकी, उसमें यही देखा जाता है मेल पावरफुल होता है फीमेल से ज़्यादा। लेकिन एक अंदर ही अंदर इंटेंशनली किसी को परेशान करना वो फीमेल भी किसी पुरुष को कर सकती है, बट हमारा एक्ट यही बोलता है कि ये फीमेल ही इसमें वो।
According to section two G of domestic violence act, इसमें बताया गया कि जो डोमेस्टिक रिलेशनशिप होते हैं वो कौन से हो सकते हैं। तो इसमें बताया गया है अगर आप किसी व्यक्ति के साथ, दो व्यक्ति एक दूसरे के साथ या तो रह चुके हों या रह रहे हों, एक as a marriage, as a किसी रिलेशन, किसी रिलेशन के अंदर रह रहे हों, जैसे गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, हस्बैंड वाइफ, भाई बहन, सास बहू, माँ बेटी, ससुर बहू, बाप बेटी, कोई भी रिलेशन ही हो सकता है। दो व्यक्ति एक रिलेशनशिप में रह, रहे हों, वो रिलेशनशिप जिससे एक दूसरे का कोई रिलेशन बन रहा हो, उसे बोलते हैं डोमेस्टिक रिलेशनशिप, जो कि domestic violence act के सेक्शन टू जी में बताया गया है। domestic violence act का सेक्शन टू सी बताता है कि जो कंपनसेशन ऑर्डर होता है वो order according to section twenty one, section twenty one में जो कंपनसेशन ऑर्डर होगा वही सेक्शन टू सी में बताया गया है। और सेक्शन टू डी में बताया है कस्टडी ऑर्डर, जो कि सेक्शन ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू में कंपनसेशन ऑर्डर और सेक्शन ट्वेंटी वन में कस्टडी ऑर्डर, जो जब एक हस्बैंड वाइफ एक दूसरे से कोर्ट के थ्रू फाइट कर रहे होते हैं तो उनका जो बच्चा है उसकी कस्टडी किसको मिलेगी, ये according to section twenty one of domestic violence act बताएगा। और जो कंपनसेशन ऑर्डर होगा, जो खर्चा मिलता है, कंपनसेशन ऑर्डर मिलता है, वो according to section twenty two of domestic violence act बताएगा। यही बात बोलती है domestic violence act की सेक्शन टू सी और सेक्शन टू डी। जब आप कोई domestic violence का केस करते हैं तो जिस कोर्ट में आप केस करते हैं तो domestic violence की जो हियरिंग की सुनवाई करने की जो पावर होती है वो जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास या फिर मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की ये पावर होती है कि वो domestic violence के जितने भी केसेस होते हैं उनको हैंडल करते हैं। तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास और मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की ये पावर है कि वो इन केसेस को देखते हैं। ये वाली बात domestic violence act section two I में लिखी हुई है। Monetary relief section two K of domestic violence act 2005 बताता है मॉनेटरी रिलीफ के बारे में। मॉनेटरी रिलीफ वो रिलीफ होता है कि domestic violence के कारणवश जिस एग्रीव्ड पार्टी को जो नुकसान हुआ है उस नुकसान की भरपाई रिस्पोंडेंट पार्टी करती है। मजिस्ट्रेट ऑर्डर कर सकता है उस मॉनेटरी रिलीफ के लिए जो अग्रीव पार्टी को domestic violence में नुकसान हुए कि रिस्पोंडेंट पार्टी उस एग्रीव्ड पार्टी को, उस पीड़ित पार्टी को उस पैसे को मॉनेटरी रिलीफ को दे जो भी उसका हुआ है। ये वाली बात domestic violence act two K में लिखी गई है। मॉनेटरी रिलीफ को मॉनेटरी रिलीफ को हिंदी में धनीय राहत बोलते हैं, पैसे से कुछ राहत मिलना।
जिसमें मजिस्ट्रेट में ऑर्डर है, मतलब ये मजिस्ट्रेट की पावर है कि वो मॉनेटरी रिलीफ के लिए ऑर्डर करेगा या नहीं करेगा। तो हमारे ऑनरेबल मजिस्ट्रेट अपनी इस अपनी इस पावर को यूज करके एग्रीव्ड पार्टी को मॉनेटरी रिलीफ दिलवा भी सकते हैं और नहीं भी दिलवा सकते। ये वाली बात अकॉर्डिंग टू सेक्शन टू के और domestic violence act 2005 बताता है। आगे और भी जानकारी के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं पूरा domestic violence act आपको आज ही बताऊंगी और बिल्कुल ले मैन लैंग्वेज में, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में, जिसे कि स्टूडेंट ही नहीं इन जनरल कोई और व्यक्ति भी इस वीडियो को देख रहा होगा तो उसको समझ में आएगा कि gharelu hinsa क्या होती है, domestic violence क्या होता है, कब एक व्यक्ति कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकता है अपने जिस रिलेशनशिप में वो रह रहे हैं उनसे बचने के लिए। तो please like share and subscribe. And कहाँ जा रहे हैं, रुकिए, आगे देखिए मेरी पूरी video. Two Q section two Q relation बताता है ऑफ domestic violence act में कि वाइफ ही नहीं, अब एक वाइफ ही अपने पति पर domestic violence का केस कर सकती है। इवन एक गर्लफ्रेंड जो उस नेचर में रह रही है, जिस नेचर में एक बीवी रहती है, वो फीमेल भी उस नेचर वाले व्यक्ति मेल को जो एज अ हस्बैंड रह रहा था, बोले तो लिविंग रिलेशनशिप में रहने वाले व्यक्ति जो होते हैं, एक लड़का और एक लड़की, एक मेल और फीमेल जो होते हैं, वो फीमेल भी उस मेल व्यक्ति पे domestic violence का केस कर सकती है। अकेली वाइफ ही नहीं, गर्लफ्रेंड को भी पूरा अधिकार है कि अगर उसका पति उसके साथ ऐसी gharelu hinsa कर रहा है तो वो तुरंत कंप्लेंट करे पुलिस थाने में और कोर्ट में केस करे domestic violence act का। मेरे बहुत सारे भाई बंधु सोचते सोच रहे होंगे कि मैं ये जो लेक्चर दे रही हूँ, देखिए ये बातें मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रही, ये पूरा का पूरा इस जो हमारा domestic violence act है, ये इसमें सब कुछ लिखा हुआ है। ये जो आ, मेरे पास कमेंट्स आते हैं, इसीलिए मैं ये वाली बात बोल रही हूँ कि कोई भी मेल व्यक्ति ये ना सोचे कि मैं सबके बारे में बात कर रही हूँ। देखिए आप सभी ऐसे नहीं होती जो किसी महिला के साथ क्रूअल्टी कर रहे हैं। बहुत सारी महिलाओं के तो पति या फादर या ससुर बहुत लाड़ प्यार करने वाले भी होते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी होते हैं कि वो अपनी उन महिलाओं को जिनके साथ जिनके साथ वो रह रहे हैं या जो इनके साथ रह रही हैं, उनको अपने पैरों की जूती समझते हैं, चाहे वो माँ हो, बहन हो, वाइफ हो, गर्लफ्रेंड हो, और उनके साथ बहुत ज़्यादा क्रूअल्टी करते हैं, जिसका खामियाजा मैं आपको अभी एक सेकंड रुकिए, जिसका खामियाजा ऐसी महिलाओं को उठाना पड़ता है, जैसे कि अभी आपने एक न्यूज़ में बहुत ज़्यादा सुर्खियों में चल रही थी, जिसके पैंतीस टुकड़े कर दिए थे और फ्रीज में रख दिया, या फिर ऐसी वाइफ जिनका मर्डर कर दिया जाता है, या ऐसी वाइफ जिनको चार दीवारों में रखा जाता है, ऐसी बहनें जिसके साथ बहुत ज़्यादा क्रूअल्टी होती है, ऐसी बेटियाँ उनके साथ क्रूअल्टी होती है, उनको पढ़ाया लिखाया नहीं जाता। ऐसी बहुत सारी फैमिलीज हैं जिनमें बच्चियों को पढ़ाया लिखाया नहीं जा रहा, उनके साथ मारा पीटी होती है, उनको पैसा कमाने के लिए ले, आ, बोला जाता है। तो ये एक्ट जो बने हैं ना, उन उन सारे रिस्पोंडेंट पार्टीज के लिए बने हैं, ना कि जो अच्छे जो अच्छे नेचर के लोग होते हैं, जो महिलाओं को एक देवी वाला दर्जा, बहन वाला दर्जा देते हैं, उनके लिए नहीं है ये। Section two S share household बताता है कि domestic violence act का कि जो एक लड़का एक लड़की, चाहे वो किसी भी रूप में, बाप बेटी के रूप में, सास बहू के रूप में, किसी भी रूप में या किसी भी रूप में रहे हों, वो जरूरी नहीं है वो घर उनका खुद का पर्सनल घर हो कि भाई ये तो हम घर में ही अपना रही घर था या हम तो किराए पर रहते थे, ऐसा कुछ भी नहीं है। दो लोग किसी भी रिलेशनशिप में, चाहे किराए पर ही रहे हों, चाहे एक झोपड़पट्टी में रहे हों, चाहे खुद के घर में रहे हों, चाहे उनका उस घर पर इंटरेस्ट हो या नहीं हो, टाइटल हो या नहीं हो, वो उस घर के अंदर किसी महिला के साथ gharelu hinsa करते हैं तो वो लायबल माने जाएंगे कि वो व्यक्ति ने उस पीड़िता के साथ बहुत क्रूअल्टी की है और वो ये कह के नहीं बच सकता कि हम किराए के घर में रहते थे, टेनेंट पे रहते थे। और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, आगे देखिए। According to section three of domestic violence act, इसमें बताया गया है कि एक्चुअली domestic violence होता क्या है, domestic violence हो रहा है ये हमें कैसे पता चलेगा कि जो हमारे साथ कार्य हो रहा है वो domestic violence के अंदर आता है। तो ये वाली बात section three of domestic violence act बताती है, जिसमें बताया गया है एक रिस्पोंडेंट किसी एग्रीव्ड पार्टी को किसी physically, emotionally, financially, economically abuse दे के किसी भी तरीके से जो उसके मेंटल हेल्थ को या फिजिकल हेल्थ को परेशान करता, करता है, उसके साथ ऐसी ऐसी क्रूअल्टी करता है, उसको दहेज लाने के लिए, उसको सेक्स के लिए प्रोवोक करने के लिए, सेक्स करने के लिए, या कुछ ऐसा धंधा खोलने के लिए, या उसको काम, मतलब बहुत कुछ क्रूअल्टी जो आपके मन में है, आपको पीड़ा दे रही है, वही एक क्रूअल्टी है।
अब आपके मन में एक बात आ रही होगी कि एक मेल एक फीमेल को परेशान कर रहा है, ये समझ में आता है कि एक मेल एक फीमेल को मारा पीटी कर रहा है या उसको सेक्स करने के लिए जिद कर रहा है या उसको कोई मतलब मेरे दोस्त के साथ सेक्स कर इसके लिए मजबूर कर रहा है, ये सब तो क्रूअल्टी में आता है। लेकिन एक फीमेल एक फीमेल को कैसे परेशान कर सकती है? तो जानने के लिए मेरे पूरे चैनल को देखिए, पूरी वीडियो को देखिए, मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। एक सास या माँ या पति या कोई भी व्यक्ति किसी फीमेल से ये भी बोलता है ना कि तेरी वजह से मैं बाप नहीं बन पा रहा, या तुम हमारे घर को एक संतान नहीं दे पा रही हो, या बच्ची पैदा हो गई है बेटा पैदा नहीं हो रहा, तो सास का ये बोलना कि तुमने हमारे घर का वंश रोक दिया, बेटी पैदा कर दी, ये सब भी एक क्रूअल्टी है और इसके लिए domestic violence act लगता है। अगर एक ससुराल वाले किसी अपनी बहू को ये कहते हुए ताने मारते हैं कि तेरे मायके वालों ने तुझे कुछ सिखाया नहीं है, तू अपने मायके से कुछ लेके नहीं आई है, तेरे मायके वालों ने तुझे सिखाया क्या है, तेरे मायके वाले नंगे हैं, तेरे मायके वालों ने ये किया, तेरे मायके वालों ने वो किया, तू हमारे घर की नहीं है, तू अपने मायके वापस जा, तू हमें बच्चा पैदा नहीं करके दे सकती, तू अपने मायके से ये नहीं लेके आई, तू अपने मायके से वो नहीं लेके आई, तू अनपढ़ है, तू गंवार है, इस तरीके के किसी भी शब्द का प्रयोग करते हैं अगर किसी के ससुराल वाले, तो ये एक domestic violence है, ये क्रूअल्टी है और इस क्रूअल्टी के साथ आप कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं और तुरंत आप अगर कोर्ट जाने के लिए आपको मॉर्निंग का वेट करना पड़ेगा, कोई ऐसी मिस हैपनिंग हो रही है तो आप पुलिस कंप्लेंट कर सकते हैं। Section three of domestic violence act में चार तरीके के एब्यूज बताए गए हैं, जिन एब्यूज बोले तो गाली, ऐसी गालियां दी एक रिस्पोंडेंट द्वारा एक एग्रीव्ड पार्टी, पार्टी को ऐसी चार गालियां दी जाती है जिससे कि पता चलता है कि आप domestic violence के अंदर एक क्राइम कर रहे हैं। जैसे कि फिजिकल एब्यूज, किसी महिला के साथ मारा पीटी करना, उसको इतनी पीड़ा देना, उसको वो प्रेग्नेंट है तो उसके पेट में लाते मारना, उसको इतनी पीड़ा देना, ये फिजिकल एब्यूज है। सेक्सुअल एब्यूज मतलब उसके साथ सेक्स करना या बिल्कुल नहीं करना, ये भी एब्यूज है। या फिर तू मेरे को संतुष्ट नहीं करती, इस तरीके के शब्द यूज करना, ये एक एब्यूज है। या एक थर्ड दिया हुआ है वर्बली इमोशनली एब्यूज कि तुम हमें दादी का सुख नहीं दे रही हो, तुम मुझे बाप नहीं बना पा रही हो, उस तरीके के डायलॉग बोले जाते हैं ना सासों द्वारा या पतियों द्वारा, ये भी एक एब्यूज है। या फिर इकोनॉमिकल एब्यूज जिसमें स्त्री धन ले लिया जाता है, उस महिला का सारा सोना गोल्ड रख लिया जाता है, एब्यूज। तो ये सारी चीजें एक एब्यूज में आती हैं। आ, किसी भी महिला को इस तरीके से परेशान करना।
तो आप domestic violence का केस लगा सकते हैं। आपका एक जीवन है, इसको अपने तरीके से जिए, लेकिन अपने तरीके से जीने का मतलब ये कतई नहीं है कि आप सामने वाले व्यक्ति को परेशान करें। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप घुट घुट के जिए, आप अपनी स्वतंत्रता को साइड में रख के जिए। ये जीवन सिर्फ भगवान ने आपको जीने के लिए दिया है, स्वतंत्रता के साथ जीने के लिए दिया है और इतना अच्छे दिल के साथ जीने के लिए दिया है कि आप अपने साथ साथ चार लोगों को भी हंसाएं। आप उन चार लोगों के बारे में ना सोचें वो क्या कहेंगे लोग, वो जो चार हैं वो तो कहेंगे आप खुश रहेंगे तब भी, ना खुश हैं तब भी। आप उन चार लोगों को खुश रखें जिनको खुशी देके आपको खुशी मिलती है। हो गया, मैं ज़्यादा बोल रही हूँ। एक्चुअली मुझे अच्छा लगता है कि मैं किसी को किसी के अधिकारों के बारे में बताती हूँ तो I feel so happy, और मैं किसी को जस्टिस दिलवा पाती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसीलिए मैं गाइडेंस देने के टाइम पे, लीगल पिल्स देने के टाइम पर थोड़ी थोड़ी आपको जीवन जीने के तरीके के बारे में भी बताती जाती हूँ। सारी फैमिलीज में इशू होते हैं, सारे सबके रिश्तेदार एक से होते हैं, सारी फैमिलीज का की वही कहानी होती है, किसी के यहाँ कुछ ज़्यादा, किसी के यहाँ कुछ कम। तो आप उन चीज़ों को साइड में रख के जस्ट जो आपका टारगेट है ना, अगर आपका सुबह उठ के ये टारगेट है कि मेरे को आज अच्छा खाना बना के खाना है, तो आप सिर्फ उसके बारे में सोचिए, ना यहाँ देखिए ना वहाँ देखिए, just see in front of the जहाँ आप चल रहे हैं वहाँ, और कुछ मत सोचिए, अपने बारे में सोचिए, अपने परिवार के बारे में सोचिए। अगर आपका परिवार आपके लिए नहीं सोच रहा तब भी आप उनके बारे में सोचिए। तो ये जो पूरा एक्ट है ना, ये एक महिला को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया है। इस एक्ट का अगर हर महिला यूज करने लगे जो इस क्रूअल्टी के दौर से गुजर रही है, वो इस एक्ट का यूज करने लगे तो न जाने हमारा जो देश में इतनी पीड़ित महिलाएं, बहनें, बेटियां, माँ, वाइफ सब एक पीड़ित हैं, कोई अपने पति से, कोई अपने फादर से, कोई अपने भाई से, कोई अपने ससुर से, वो इस पीड़िता से बाहर निकलकर अपने लाइफ को जी सकती हैं। अगर वो ऐसा करने लगे ना तो इतनी इतनी सारी जो फ्रिज में लाशें रखी जाने लगी ना टुकड़े करके, या उनको जला दिया जाता है, फांसी पे लटका दिया जाता है, होटलों में ले जाके उनका मुंह पे कपड़ा लगा के और उनको जान से मार दिया जाता है, ये सब खत्म हो जाए। अगर उनका पति, उनके घर वाले या उसका बॉयफ्रेंड या फादर एक थप्पड़ मारे तभी वो कोर्ट में चले जाएं। अब आप सोच रहे होंगे फादर थप्पड़ मारे फिर भी एक एज होती है और एक गलती होती है। अगर आपने बहुत बड़ी गलती कर भी दी है ना, तो एक अच्छा फादर, अच्छा पति, अच्छा बॉयफ्रेंड होगा ना, वो आपको समझाएगा, आपके ऊपर थप्पड़ नहीं मारेगा। और अगर वो आपके ऊपर थप्पड़ मार रहे हैं और आपकी कोई गलती नहीं थी, बहुत बड़ी गलती की है आपने और उन्होंने गुस्से में थप्पड़ मार भी दिया है, तो उस सिचुएशन को तो आप समझेंगे कि क्यों हुआ। लेकिन कुछ लोग इंटेंशनली ऐसा करते हैं, जरा सी बात थप्पड़, जरा सी बात हुई थप्पड़, क्योंकि उनको मजे आती है। थप्पड़ ना खाएं, थप्पड़ का जवाब कोर्ट से दें, थप्पड़ का जवाब एक वकील करें और वकील के थ्रू उनको इतना बड़ा जवाब दें कि वो थप्पड़ मारना तो क्या, थप्पड़ उठाना भी भूल जाएं। Thank you.